जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देवू।
और मैं हूं राजेश।
फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है जिसका टाइटल है Nepal ban China TikTok app is USA next.
तो भारत ने तो बैन ऑलरेडी कर दिया है।
हाँ।
चाइना की तो बहुत सारी एप्लीकेशन जो थी, सोशल मीडिया ऐप भी इंक्लूडिंग है, उसके अलावा भी बहुत सारी ऐप थी जो हमने बैन कर दी है अच्छे से, उसका फायदा बहुत हुआ है भारत को।
हाँ,
और उसके अलावा अब जो है वो नेपाल भी बैन करने को जा रहा है, उसके बाद यूएसए यूके भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं। प्रशांत धवन की चैनल की ओर से वीडियो है, चैनल का नाम है वर्ल्ड अफेयर। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर से कीजिएगा।
और चैनल पे पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए।
चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Hello and welcome you all World Affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently एक मेजर डेवलपमेंट सामने आई है, नेपाल ने बैन कर दिया है चाइनीज ऐप टिकटॉक को।
तो डेंजर।
यहाँ पे आप देख पाओगे दुनिया भर में इस पे आर्टिकल लिखे जा रहे हैं क्योंकि नेपाल लेटेस्ट कंट्री बना है ये करने का। और नेपाल का निर्णय एक ऐसे टाइम में आया है जब यूएस में भी इस बात को लेकर डिबेट चल रहा है कि क्या फाइनली यूएसए को भी टिकटॉक बैन करना चाहिए या फिर नहीं। ना यहाँ पे आप देख पाओगे नेपाल गवर्नमेंट बैन्स टिकटॉक और रीजन ये बताया है कि इससे ना समाज में नफरत फैल रही थी, समाज में जो नेगेटिव इफेक्ट्स थे टिकटॉक के ये बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, इस वजह से टिकटॉक को ऑल टुगेदर बैन कर दिया गया है। हालांकि मैं आपको ये बता दूं, अभी नेपाल की गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया है। ऑल टुगेदर टिकटॉक को ये कैसे बैन करेंगे, जिस तरीके से इंडिया ने लिटरली टिकटॉक को बाहर फेंक दिया था वो उस टाइप का बैन लगेगा या फिर क्या होगा, इस पर अभी क्लैरिटी आनी बाकी है। मगर एक बात तो तय है, इंडिया की ही तरह नेपाल में भी अब एक टिकटॉक पे कंप्लीट बैन लग जाएगा। और एक मैं आपको मैप दिखाता हूं अभी, यहाँ पे आप देख पाओगे ये वर्ल्ड मैप आपके सामने, ये सब जो कंट्रीज आपको दिख रही है रेड कलर में, इन्होंने टिकटॉक पर बैन लगा दिया है। इंडिया ने ऑब्वियसली आपको याद होगा 2020 में ये बैन लगाया था। इंडिया एक्चुअली उन पहले चुनिंदा कंट्रीज में से था जिसने एक कंप्लीट बैन लगाया टिकटॉक पर, और तब से लेकर अब तक ये बैन हटा नहीं है। नहीं तो कई देश हैं, फॉर एग्जांपल बांग्लादेश है, वहां पर एक बार को टिकटॉक पे बैन लगा था, फिर बाद में टिकटॉक पे बैन हटा भी दिया गया। पाकिस्तान में भी सेम केस था। मगर इंडिया ने दुनिया को दिखाया है कि किस तरीके से चाइना की इस ऐप को कंप्लीटली बैन करना चाहिए। इंडिया के अलावा ईरान में ये ऐप बैन है, अफगानिस्तान में बैन है, किर्गिस्तान में ये ऐप बैन है, सीरिया और जॉर्डन में भी आपको ये ऐप बैन मिलेगी, और सोमालिया में भी ये ऐप बैन है। नाउ आप देखोगे यहाँ पर कई देश हैं जिन पर या तो बहुत ज़्यादा सैंक्शन लगे हुए हैं या फिर उनकी सरकार बाहर की ऐप्स को वैसे भी इतना अलाउ करती नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ईरान, अफगानिस्तान या सोमालिया वगैरह हो गए, तो यहाँ पे टिकटॉक का बैन लगा है, कोई बड़ी बात नहीं है। मगर आप बाकी कंट्रीज को देखो ना तो एक बहुत ज़्यादा छोटी लिस्ट है, बहुत ज़्यादा कम कंट्रीज ने ऑल टुगेदर टिकटॉक को बैन किया है। अब यहाँ पे आप मुझसे एक सवाल पूछ सकते हैं काफ़ी बार न्यूज़ में सुनने को आता है कि यूएसए ने कुछ टिकटॉक को लेकर कर दिया या फिर किसी यूरोपियन कंट्री ने कर दिया टिकटॉक को लेकर कुछ, वो सब क्या था? क्या पश्चिमी कंट्रीज ने टिकटॉक को लेकर अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया? वेल, थोड़ा सा आपको और डिटेल में समझाता हूँ। नाउ इस मैप में आप देख पाओगे जो येलो कंट्रीज दिख रही हैं ये वो देश है जिन्होंने एक बार को टिकटॉक पे बैन लगाया था, बाद में वो बैन हटा दिया गया। जी हाँ, इसमें इंडोनेशिया भी शामिल है। फिर जो ब्लू देश आपको दिख रहे हैं ये वो सब कंट्रीज हैं जहां पर टिकटॉक देखिए ऑल टुगेदर बैन तो नहीं है, मगर जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जो सरकारी एम्प्लॉयज़ हैं, उनको ये बात साफ साफ बता दी गई है कि आपके फ़ोन में टिकटॉक नहीं होना चाहिए, डेटा चोरी होने का खतरा इस ऐप से बना रहेगा। तो यूएसए और यूरोप के कई कंट्रीज, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ताइवान में आपको ये प्रबंध मिलेगा। और हो सकता है कि आप में से कुछ लोग पूछे, वेट, ये यूएसए के बीचों बीच ये कौन सा ये पार्ट है जिसने बैन लगा रखा है? वेल, ये है यूएसए की एक स्टेट जिसका नाम है मोंटाना। मोंटाना स्टेट ने रिसेंटली ही 2023 में बैन लगा दिया था, कंप्लीट बैन इंपोज कर दिया था टिकटॉक पे। मोंटाना एक्चुअली पहली अमेरिकन स्टेट है जिसने बैन लगाया था टिकटॉक पे। वैसे ऑल टुगेदर पूरे यूएसए में टिकटॉक पे बैन है नहीं, आम आदमी अभी भी ये ऐप यूज कर सकता है। बट धीरे धीरे जैसे जैसे हम देख रहे हैं कि और कंट्रीज टिकटॉक पर बैन लगा रहे हैं, पॉसिबिलिटी है कि इवेंचुअली यूएसए भी ये बैन लगा दे। नाउ एक क्वेश्चन यहाँ पे आप मुझसे ये पूछ सकते हैं कि क्या नेपाल चाइना के रिलेशंस खराब हो रहे हैं? क्या नेपाल ने सडनली जो ये डिसीजन लिया है ये चाइना को एक मैसेज सेंड करने के लिए लिया है? वेल, कुछ हद तक आप कह सकते हैं नेपाल चाइना के रिलेशंस आज के समय उतने अच्छे नहीं हैं जितने एक टाइम पर हुआ करते थे। और इसका एक बहुत ही बड़ा रीजन है चाइना के फेल्ड प्रोमिसेस। नेपाल ऑलरेडी देख चुका है कि चाइना देखो बहुत ज़्यादा बड़े सपने दिखाता है, इन्वेस्टमेंट्स के वादे करता है और उसके बाद डेट ट्रैप में फंसाने की कोशिश करता है। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल है, नेपाल आज के समय इन्वेस्टिगेशन कर रहा है नए एयरपोर्ट की जो चाइना ने बनाया है इनके देश में। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है पोखारा एयरपोर्ट, ये चाइना की सरकारी कंपनी ने बनाया है और नेपाल की जो एंटी करप्शन एजेंसी है वो देख रही है कि क्या इस एयरपोर्ट को बनाने में करप्शन हुआ है, क्योंकि ऑल टुगेदर इस एयरपोर्ट में कुछ एक्टिविटी होती नहीं है। एक आप कह लीजिए सफेद हाथी बन के रह गया नेपाल के लिए। तो इस एयरपोर्ट को लेकर नेपाल बहुत ज़्यादा गुस्सा है अगेंस्ट चाइना। उसके अलावा रिसेंटली चाइना ने नेपाल पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला था चाइना के ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव को ज्वाइन करने के लिए। वर्ल्ड अफेयर्स पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं कि चाइना का ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव क्या है। ये आप कह लीजिए चाइना का एक एक्सक्लूसिव ग्रुप है फ्रेंडली कंट्रीज का जो चाइना की विचारधारा से सहमत है। तो रिसेंटली नेपाल ने मना कर दिया चाइना को कि नहीं, हम आपका ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव ज्वाइन नहीं करना चाहते, इवन दो चाइना की तरफ से एक प्रॉपर फॉर्मल इनविटेशन आया था नेपाल को कि आप भी इस इनिशिएटिव को ज्वाइन कर सकते हैं। तो हम क्लियरली देख सकते हैं नेपाल चाइना के रिलेशंस उतने अच्छे नहीं हैं जो आज से तीन चार साल पहले हुआ करते थे। और दूसरी तरफ हमने ये देखा है कि नेपाल और भारत के रिलेशंस रिसेंटली काफी इंप्रूव हुए हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल, पीएम मोदी ने रिसेंटली ये कहा था कि इंडिया परचेज करेगा, इंपोर्ट करेगा दस हजार megawatt of electricity from Nepal. देखो नेपाल में हम बना रहे हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम्स। इस डैम से जो इलेक्ट्रिसिटी बन रही है वो इंडिया वापस परचेज भी कर रहा है नेपाल से, ताकि नेपाल की इकोनॉमी चलती रहे, इनकी जो सरकार है उनके पास कुछ पैसा आए। और तो और इंडिया ने नेपाल को ये भी कहा है कि हम एक ट्राइलैटरल एग्रीमेंट बना देंगे। साउथ एशिया में पहली बार ये हो रहा होगा जहां पर नेपाल इंडिया के थ्रू बांग्लादेश को भी इलेक्ट्रिसिटी बेच पाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे थ्रू द सिलीगुड़ी कॉरिडोर। तो मैं ये बता दूं कि नेपाल को आज के समय जेन्युइन बेनिफिट दिख रहा है इंडिया के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने में। बट मुझे लगता नहीं है कि इंडिया के कहने पर ये टिकटॉक बैन हुआ होगा। मोस्ट प्रॉब्ली टिकटॉक के जो नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं टीनेजर्स पे, यंग एडल्ट्स पे, ये बात नेपाल के पॉलिटिशियंस ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे और कहीं ना कहीं डेटा सिक्योरिटी को लेकर जो इश्यूज हैं वो तो बने ही हुए हैं। बट सरप्राइजिंग बात यह है कि इतनी बेसिक बात नेपाल समझ गया, कई और कंट्रीज समझ गए जैसे कि जॉर्डन, ईरान, बट यूएस और यूरोपियन कंट्रीज जो डेटा को लेकर इतने सेंसिटिव है, प्राइवेसी को लेकर इतने सेंसिटिव हैं, अभी तक इतनी बेसिक बात नहीं समझ पाए। और इवेंचुअली आप देखोगे टिकटॉक बैन और भी कंट्रीज में आप नोटिस करेंगे। मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि श्रीलंका या फिर कई और कंट्रीज इवेंचुअली टिकटॉक को बैन करे। इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ और मेजर डेवलपमेंट अगर आती है तो बाद में मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। और अनअकैडमी के देखिए ऑफर।
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। देखो चाइनीज जितनी भी ऐप है जो इंडिया में बहुत सारी ऐप जो थी वो यहाँ से बैंड, मतलब इंडिया से बैंड कर दी गई है।
हम्म। हाँ।
ये बहुत ही बड़ा स्टेप मैं मान रहा हूँ इंडियन मतलब भारत सरकार का, क्योंकि जब ये बैंड हुआ था तभी सब लोगों ने सरकार का साथ दिया था, सरकार को सपोर्ट किया था। मैं पहली ऐसी चीज देख रहा हूं जिनके अंदर जब यहाँ पे टिकटॉक बैंड हुआ तब कोई भी विरोध नहीं हुआ। बहुत बहुत बड़े बड़े टिकटॉक स्टार थे जिन लोग, उन लोगों ने भी खुद उन लोगों का रिव्यू भी लिया गया था।
हाँ। हम्म।
ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली सरकार ने बैंड कर दिया। जो बड़े बड़े टिकटॉक स्टार थे उन लोगों ने भी सरकार मतलब गवर्नमेंट को सपोर्ट किया था। ठीक है, आप ये डिसीजन ले रहे हो, ये सही है, ठीक है। उसका रीजन यही था कि चाइना की जो ये ऐप थी, इस ऐप का कोई आ, मतलब मतलब ही नहीं था इस ऐप का। एक मतलब कोई दो फ्रेंड ने बना दी थी ऐसे ही उसके टाइम पास के लिए, खुद के टाइम पास के लिए। फिर इतनी वायरल हो गई तो फिर बड़ा बिजनेस बना लिया।
हाँ।
और इस बिजनेस से जो भी डेटा होता था वो चोरी होता था।
हाँ।
उस डेटा का चोरी करने के बाद वो लोग सेल करके बड़ा बिजनेस बना रहे थे। एक रीजन ये था। और दूसरा रीजन ये था कि देखो ये जो सोशल मीडिया ऐप थी वो पूरी तरह से इजी ऐप थी, कुछ नहीं था, सिर्फ मतलब बटन स्टार्ट रिकॉर्डिंग करो, डांस करो, जो भी आपको जो भी एक्टिंग आती हो या कुछ भी आता हो वो आप उसके सामने रिकॉर्ड करके डाल दो और वो वायरल हो जाता था। और तुरंत वायरल कर देते थे क्योंकि ऐप ही नया था मार्केट में, तो इंप्रेशन सबको ज़्यादा मिल रही थी, तो उस हिसाब से इतना वायरल हुआ टिकटॉक की, मतलब जो टीनेजर एज थी, जो स्कूल में पढ़ रहे थे, कॉलेज में पढ़ रहे थे, वो लोग भी टिकटॉक पे आ गए।
हाँ।
तो उसका तो मतलब यह होता कि आने वाली जो जनरेशन है वो उसको कहीं ना कहीं
मतलब वो हाँ माइंड हम्म।
इफेक्ट होता था। तो वो माइंड डाइवर्ट नहीं, बहुत आपने बहुत सारे वीडियो भी देखे होंगे, कोई कोई जो बच्चों का वीडियो था ऐसे ऐसे उंगली करते वाले, वो वीडियो आपने देखे होंगे जब टिकटॉक वायरल हुआ था, तो बच्चे भी क्योंकि
हाँ मतलब हैबिचुअल हो मतलब हो गए थे बहुत सारे।
हाँ हैबिट हो जाती थी बच्चों को।
हम्म।
और उसका खास करके हमारे डॉक्टरों ने पहले ही सुझाव दे दिया था कि ये टिकटॉक को बैंड कर दिया जाए, क्योंकि टिकटॉक आने के बाद फिर इंस्टाग्राम में रील्स आया, यूट्यूब में शॉर्ट्स आए, तो ये सब कुछ हुआ है।
हाँ। यूट्यूब में आया हम्म।
लेकिन अच्छा किया हमारी सरकार ने इसको बैंड किया। और जहां तक हम समझते हैं कि अब देखो ये जो शॉर्ट्स वीडियो का जो है प्रोसेस, उसमें मैं तो यही कहूंगा कि उसमें जैसे कि रील्स और शॉर्ट्स वीडियो यूट्यूब और इंस्टाग्राम में, उसमें भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ऐसा कोई इंटरलॉक की सिस्टम होनी चाहिए ताकि बच्चों के हाथ में आए तो वो लोग डायरेक्टली उसका यूजेस ना कर सके।
हाँ।
तो ये एक अच्छी बात है। उसके अलावा हमें बात करें बाकी, जैसे कि नेपाल ने भी बैंड कर दिया है, उसके अलावा भी बहुत सारे कंट्री ने बैंड किया, तो मेरे को तो लग रहा है ऑलमोस्ट वर्ल्ड में जब यूके या यूएसए कर देगा तो सभी बैंड कर देंगे।
हम्म। हाँ तो अभी तो टिकटॉक मतलब खत्म हो जाएगा।
यूके या तो यूएसए दो में से कोई भी कंट्री बैंड करेगा टिकटॉक को, मतलब फुली ब्लॉक, तो बहुत सारे कंट्री है जिस आ, मतलब ये लोग ब्लॉक करेंगे।
हम्म फिर वही हाँ ये लोग भी करने लगे।
बट उसमें टिकटॉक में क्योंकि वो सरकार ने, भारत सरकार ने छह महीने का अल्टीमेट टाइम पीरियड दिया था इस ऐप को कि भाई आप इस ऐप में कुछ ऐसा प्रावधान लाइए, या तो उसका जो सर्वर है वो इंडिया में रहे, या फिर आप इसमें ऐसी कोई सिक्योरिटी लाइए ताकि हर एक वीडियो का जो है क्वालिटी चेक उसके बाद ही वो वीडियो जो है वो पब्लिक हो।
हम्म। हाँ।
तो ऐसी तो कोई फैसिलिटी नहीं थी कंपनी तो कोई,
हाँ और कोई भी कंटेंट सब डाल देते थे वायलेंट वायलेंस वाले या फिर और कोई।
बट टिकटॉक वालों के पास, मैं बोल रहा हूँ ना, मजाक मस्ती में ऐप बना दी थी इन लोगों ने, फ्रेंड लोग थे, उसके टाइम पास के लिए कुछ ना मतलब एक कुछ इनोवेशन किया था, उसमें से इतना वायरल हो गया, बट उसके पास इतना बैकअप ही नहीं था कि इतने सारे जो वीडियोज है वो चेक कर सके।
हम्म हम्म। हाँ वो सिक्योरिटी की रीजन से वो नहीं था कुछ।
बिल्कुल। तो आप हालांकि ये भी पूछोगे कि भाई आप यूट्यूब को क्यों नहीं ऐसा करते भाई यूट्यूब जो है उसके पास सब कुछ बैकअप है, और हर एक जैसे कि भारत में आएंगे तो भारत में भी उसका खुद का सर्वर है, तो भारत का डेटा है वो भारत में ही रहेगा, भारत के बाहर नहीं जाएगा। और दूसरी बात, उसके अल्गोरिदम इतने स्ट्रांग होते हैं, आप कुछ वर्ड्स भी लिखते हो तो भी आपको तुरंत ही मैसेज मिल जाता है, नोटिफिकेशन मिल जाता है कहीं ना कहीं कि आप ये गलत कर रहे हो, ये सही नहीं है, ये यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है वगैरह जो भी है।
हाँ।
तो उससे एक सिक्योर फील होता है।
हम्म हम्म।
बाकी टिकटॉक टिकटॉक हम भी यूज करते थे, लेकिन हम कोई स्टार वगैरह नहीं थे, सिर्फ देखने के लिए और कुछ नहीं। तो उन रीजनों में से लॉस्ट गवर्नमेंट को बहुत बड़ा हुआ है, क्योंकि जो यंग जनरेशन है, जिस जिस देश का जो भविष्य उनके हाथ में वही खराब हो रही थी, तो अच्छा किया हम मेरे हिसाब से।
हाँ। हम्म, बहुत बहुत अच्छा किया।
तो दोस्तों इस न्यूज के बारे में आपकी क्या राय है, खास करके नेपाल के बारे में, और नेपाल शांतिप्रिय देश है और वहां पे ये हो रहा है, तो आपके हिसाब से मैं तो मानता हूँ ये ठीक कर रहे, अच्छा किया नेपाल ने।
हम्म।
हालांकि उसका पड़ोसी मुल्क एक साइड भारत है और एक साइड चाइना है, तो उसको दोनों के साथ रिलेशन अच्छे रखना जरूरी होता है, लेकिन इससे कोई रिलेशन खराब नहीं होते हैं जहां तक मैं मानता हूं।
चाइना। हम्म।
फिर आगे आगे देखा था कि और कितनी कंट्री टिकटॉक को बैन करती है।
बैन करती है।
एक मुल्क नहीं करेगा वो हमारा और एक पड़ोसी मुल्क है <laughs>
हाँ, पाकिस्तान उसने उन्होंने मतलब कहने के लिए कर दिया, फिर फिर से ओपन कर दिया।
पाकिस्तान इन बट पाकिस्तान के पास से क्या लूट लेगा चाइना?
<laughs> हाँ, वो भी है।
<laughs> कुछ हो तो लूट ले। तो दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं, आपसे विदाई लेते हैं, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ।
<laughs>
टिल then जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।